टूथाउजन टूहंड्रड एन्फिफ्टी नाइन्थ एपिसोड औफ नापपुर्ज मोस्ट हापनिंग फेस्बुक लाइफ शोगाना मेरा आज की बात विमिन अब दे यर के साथ लेकिन ये नापपुर में ने हो रहा है ये अम्रावती में हो रहा है और ये अम्रावती का मोस्ट हापनिंग फेस्बुक लाइफ शोग है मेरे साथ एक बड़ी जानी मानी हस्ती है पस्नालिटी है अम्रावती की लेकिन उससे पहले धन्यवाद करता हूँ पारेक ब्रादर जूलर्ज नापपुर का बेस्ट जूलरी स्टोर जो उनने सो से तालेस से महिलाओं को बे एक मात्र ऐसी कंपनी इस देश की जो बहुत अच्छे होम प्राड़क्स बेचती हैं ओनलाइन आप जरूर यहां ड्रीम्स होम डाट कॉम पर जाए और शॉपिंग करें चलिए मुलाकात करते हैं विट रिकॉर्ड होल्डर नरेंद्र मोधी जी के हातों से मेनों जरूर फित एक ऐसी महिला जो जब रंगोली बनाती है तो नहीं सर्फ रंग लेकिन जो लोग उस रंगो देखते हैं उस रंगोली को देखते हैं वो वाकरी में अपने आपको धन्य समझते हैं कि उन्होंने मिस्स माधूरी सुदा की कलाकारी देखे चलिए स्वागत करते ह आपका रुजहान रंगोली कि तरफ आया ये कब आया क्या बच्पन से ही इस शेत्र में इस कलाकारी में आपका इंट्रेस्ट था मुझे आइट से बहुत लगा हुए, मुझे बच्पन से कलर के साथ खेलने का बहुत शोक है, मैं बच्पन से पैंटिंग्स वगरे बनाती थी, उसके साथ साथ जब टेवार आते थे तो हमारे एरिया में सब अपने अधन में रंगुली बनाते थे, तो रंगुली देख यह एक आर्टिस्टिक अप्रोच, बहुत सारे लोग रंगुली दो बना लेते हैं, महिलाए रंगुली दो बना लेती हैं, लेकिन उसका जो डिजाइन है, और नए नए डिजाइन है, और उसके बाद एक स्पेसिविक साइज के उपर में काम करना, यह कितना करने की पहले से ही जैसे इच्छा थी, तो मैंने एक पिचर देखा था, उसमें रंगुली में डांस करते करते रंगुली बनाई गई थी, तो वो मुझे जादा मेरे दिमाग में इफ्रेट कर गई, आम्रेपली पिचर में शायद वो सीन है, तो उससे मुझे ऐसा कुछ जी तो वक्त के साथ क्या साइज की रंगुली, क्या आट की रंगुली, किस किसम के डिजाइन आपने वक्त के साथ लेकर आए आप जी, वैसे देखो तो हम लोग वेलकम रंगुली बनाते हैं, फूलो की, पत्तियो की बनाते हैं, पर इससे कुछ हटके करना, एक मैसेज लोगों के तक जाए, तो मुझे सब्जेट रंगुली पहले सब बहुत पसंद है, अम्रावती में जब मैंने फर्स्ट करना चालू की है, लेकिन आपको जन चीजों के लिए पुरस्कित किया गया, आपको आपने वर्ल्ल रिकॉर्ड बनाया, उसके बारे में थोड़ा बताएं, सबसे पहले आपने से सब बोला था, अभी की प्रतिबाताई पाटिल हमारे अम्रावती से है, तो उनके ही अभी अभी नंदन के लिए मैंने ही अभी में साड़े चार स्क्वेर फिट की रंगोली उनके पोस्टर में बनाई थी, और उसका भी मेरा मेरा रेकॉर्ड हुआ है, और बस 2007 से मेरा ये सिल्सिला सूर हुआ, 2007, 2008, 2009, मैंने डांस वी तरंगोली किया है, डांस करते-करते हैं में 15- 15,000 स्क्वेर फिट की रंगोली बनाई, वो मैंने भारत माता को समर पिक किया है, नॉन स्टॉप डांस करके मैंने रंगोली बनाई है, और उसका मेरा इंडिया बुक अउप रेकॉर्ड हो चुका है, उसके बाद मैंने 2011 में 11 पार्टिसिपेट, 11,11,11, 11, 11, 11, 11, 12, 12, 12, 12, 12 अच्वेर इंडिया बुक अप रेकॉर्ड हुआ, इस्या बुक अप रेकॉर्ड हुआ, उसके बाद मैंने कराटे भी तरंगोली की, कराटे करते करते 15,000 स्क्वेर फिट की, 30 स्टुडेंट के साथ वो रंगोली बनाई, सेल्फ डिफेंस को लेके, महिला उपो स्टुडू रंगोली बनाई, उसके बाद मैंने जैसरी मुदी जी की गैराइगर स्क्वार्फट के लगोली बनाई, से बाद मैंने लॉंगस न्गोली बनाई, से बाद मैंने लॉंगा थूएपा om बेटी पढ़ा, यह 59,000 स्क्वेर फिट की लंबी रंगोली हमने अमराव तो एसे बड़ी बड़ी रंगोलिया जब बनाती है तो अकेले बनाती है या कोई साथ रहता है जी, आयोजन तो खुद करती हूँ, उसके बाद संकल्पना भी खुद की होती है, आइडियास सब होती है मेरी, शिरिफ सपोर्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स लेती हूँ, और उन्हें भी एक मौका देती हूँ, मेरे साथ साथ, कि उनका भी वल्ल रेकॉर्ड हो, आज मेरे अंदर में कम से कम साड़े 300 स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जिनका इंडिया भूक अपरेकॉर्ड, इश्या भूक अपरेकॉर्ड हो चुका है, अरे वा, मतलब देखा जाये तो आप अमरावती के उन गत्रों में से एक है, जिनोंने नहीं सिर्फ प्रदेश में, लेकिन देश मेरा दिमा के इसमें ही दोड़ता है, आपको बताया मैंने कि जैसे मुझे रंगों के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है, आपका परिवार आपके इस काम को किस तरह से दिखता है, इतने खुश होते हूं, हाँ, बहुत खुश होते हूं, पहले तो ऐसा लगता था था कि थोड़ी मतलब रंगों के पीछे ये बहुत पागल है, बर आज मेरा नाम है, मैंने जी टुएंटी की भी रंगोली 6,000 स्केर फिट की बनाई हुई है, इनर वील का लोगों मैंने 5,000 स्केर फिट का बनाया हुआ है, तो ऐसे रंगोली का जो इवेंट में लेती हूं, तो आज मेरे साथ-साथ उनके भी 10 वर्ल्ड रिकॉर्ड हो चुके है, मेरे 18 हो चुके है, वो समझदार हो गया, जबसे वो मेरे साथ जूड़े हुए है, तो मुझे मेरे साफुजी का भी बहुत सपोर्ट मिलता है, मतलब कीचन से चुट्टी हो जाती है, तो मुझे सबसे तो जब मादूरी जी रंगोली नहीं बना रही है तो मादूरी जी क्या कर रही है मतलब क्या करती है अगर आप रंगोली नहीं बना रही है तो क्या करती है जी वैसे तो मैं रंगोली नहीं बना तुम्हें डान्स का बहुच्छो के के внимание के टांसुकाइब स्काराइब करना करती हूँ ज सोला सलमेन में मैं के साफ उफ आ्पम कहते हूँ कफ़ और मैं फुट बेन्स जञाद करना पसंड करती हूँ उसके बाद मैं करेकल नाच त्योटक ने रमों की लिट इस खैलती हूँ और बाई प्रोफेशनल में एक आरटीस्ट हूँ, मतलब मेरे एक शुवर माट्स छोटा सा इस्टूट है, इसमें में ड्रॉइंग, पेंटिंग, स्केचिंग, मेहंदी, रंगोली, वेस्ट में से बेस्ट, इसे सारी चीजों के क्लास चलाती हूँ, मेरा टाइमिंग 11 से शाम कि इस पूरे स्पेस में, जहां पर रंगोली है, जहां पर कत्खक है, जहां पर कलास जुड़ावा हरे काम है, कितना खुश पाती हैं अपने आपको वहाँ पर है, सर में तो बहुत खुश होती हूँ, जिस दिन मुझे काम नहीं है, ऐसा कोई दिन मैंने आज तक नहीं द्रेंडिंग रहते हैं, मतलब मेरा प्लाइनिंग पनदरा से बीज दिन के आगे चलता है, तो मुझे समय नहीं मिलता, और जैसे-जैसे मुझे मुझे मिलते हैं, मैं उस मुखे को एक्ष्ट करती हूँ और अपना वर्प करते हूँ, अब आगे क्या क्या करना है क्या सपने हैं मेरा सपना ऐसा है कि मैं इस मेलाओ को सिखा सको काफी लोगों में बहुत कला होती है पर वो कर नहीं पाते हैं, उनको समय नहीं मिलता, तो मुझे ऐसे भी फोन आते हैं कि मैं इस टाइम के बाद आपके पास टाइम है क्या हमें थोड़ा सा नव से दस टाइम दे दो, और मॉनिंग में दे दो, तो मैं चाहते हूं कि मेरा इंस्टिजूट 20 आवर्स चालू रहे, जिसमें मैं उनको सिखा सकूँ और वो भी रंगों के साथ खुश रहे, वो भी अपना नाम करें, वो भी अपना इस से इंकम जनरेट करें, और अपना परिवार को भी मतलब सपोर्ट करें, प्रोफेशनल भी उसको हैंडल करें खुश भी रहे, आपकी जिन्दगी का, कौन कांसी ऐसी सोच है आपकी, आप उस पर ही जलती है, ऐसी कुछ चीज है, हाँ, मेरी एक मतलब परसनल व्यू है, जो मुझे अच्छा लगता है, वो मैं करती हूँ, ताकि उससे किसी को नुकसान नहो, उसका समाज को भी फाइदा हुए, बच्चों से मतलब मेरे पांस, पां करती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि मिने ऐसा कुछ करना चाहिए, कि आर्ट को आगे बढ़ाना चाहिए, अभी रंगोली कैसे है, लोग थोड़ी-थोड़ी हमारी संस्कृती पीछे-पीछे होते जाते हैं, तो मैं चाहती हूँ मेहंदी है, रंगोली है, और छोटी- क्राफ की जो चीजे है, यह और आगे आए, इसमें हर स्कूल में भी यह सिखाई जाए, जो कि ड्रॉइंग को थोड़ा बोट नहीं वैल्यू दी जाते है, तो यह सारी चीजे मैं सिखाना चाहती हूँ और ऐसा चाहती हूँ कि यह बच्चे खेले, क्योंकि आर्ट ऐसी ची प्रमान देता है, तो यह सारी चीजे अगर अपने हाथ में हैं, तो मैं सबसे यह कहना चाहूँ कि आपको जो आर्ट पसंद है, आप उसको छोड़ो मत, उसको लेके चलो, उसको सीखो बाइप, मतलब एक तो मच्चे से सीखो, बेसिक से सीखो और उसको लेके ही आप आगे किशाओं प्रोफेशनली उसको अगर जिन्दगी की सुनेरी किताब लिखी जाती, किताब के सुनेरे पन्ये पर यह नाम माधुरी सुदी, सुदा माधुरी सुदा यह नाम लिखा जाता, उसके नीचे क्या आप ऐसा लिखती जिसे पहने के बाद लोग आपको हमेशा करें कि कोई कैसी बात जो आपने अब तक जीवन में सीखी है मूल मंत्र जीवन का कुछ ऐसा सीखा है जो आप चाहती है कि आप उसके नीचे लिखे इसके बाद लोग उसको पड़े और फॉलो करें से आपको आपको आसा लगता है कि जीवन ऐसा ही है क्यों अब इस वेक्ति में आर्ट होते चाहे वो संगीत की वो चाहे कोई कोई भी चिज के हो, संगी, नुट्याओ, जब वो इसमें आते हैं, तो उन्हें, वो सारी दुनिया को भूल जाते हैं, और वो अपने आप में, मतलब खुद को खुश करते हैं, उसमें से एक ऐसी खुशी की लहर आती हैं, जिसमें सारा वातवरन रंग अच्छा हो जाता है, कि एक पैसा कमाना अलग चीज है, हर कोई पैसे कमाता है, पर आठ एक ऐसा है कि बोलते हैं हर इंसान को जिन्दा रखता है, तो इंसान होना भागी की बात है, कालाटार होना स्वाघ्गी की बात है, आपने अपना वक्त दिया, माजूरी जी आप यहां पर आई, आप ने इ आपकी तारीफ जितनी की जाए उतनी कम है जिस डेडिकेशन के साथ जिस डिवोशन के साथ आपने अब तक अपना काम किया अपने काम से अपना नाम किया मुझे सब्सक्राइब कि सरस्वती मा का एक बहुत स्पेशल आशिरवाद है आपके और यह हमेशा आशिरवाद बना रहें और आप ऐसे ही हमें प्रोट साहित करती रहें आपने अपना वक्त दिया आप यहां पर आई उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मादुरी सुदाजी से बात हुई मुलाकात हुई इन इस एक्स्क्रूसिव एपिसोड ऑव राज की बार बहुत कम ऐसे लोग होते हैं दुनिया में जो अपने जीवन को अपने अपनी कला के लिए अपने काम को लेकर समर्पित करते हैं लेकिन वो समर्पन भी काफी उनके लिए तारीफे बटोर कर लाता है अगर आपके घर में छोटी सी बिटिया है जो कला के पीछे दीवानी है रंगों के पीछे दीवानी है और आपको ऐसा लगता है कि वो रंगों के माध्यम से अपनी कला के माध्यम से दूसरों के जीवन में भी रंग भर सकती है तो समझें वो माधूरी सुदा बन रही है हर घर में एक माधूरी जरूरी है जिन्दा रहें जैहिन